हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज हम दो इन्वेस्टमेंट एसेट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जो है Mutual Fund और दूसरा है PPF. यस दोस्तों, PPF से सब लोग, अ, मतलब, अ, उनको अवेयर ही है कि PPF हम हमेशा जैसे सैलरी में ऐसे कट होता है या फिर अब अलग से कोई अकाउंट ओपन करते हैं PPF का इंडिविजुअल। तो इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि Mutual Fund में निवेश करना चाहिए या PPF अकाउंट में निवेश करना चाहिए और दोनों से मतलब डिफरेंट क्या है दोनों में और ज़्यादा बेनिफिट किस में है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं निवेदन करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल पे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए, तो आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे PPF वर्सेस Mutual Fund, तो काफ़ी सारी चीज़ें हमारे ध्यान में आएंगी कि PPF ज़्यादा बेहतरीन है, Mutual Fund ज़्यादा बेहतरीन है in terms of returns, in terms of tax benefit, in terms of जो कहते हैं ना कि Premature विड्रॉल जिसे हम कहते हैं। तो अलग-अलग, अ, इसमें, अ, जो बेनिफिट्स है वो हम अभी देखेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि Mutual Fund है क्या। तो दोस्तों Mutual Fund होता है क्या है कि वहाँ पे प्रोफेशनल फंड मैनेजर जो होते हैं वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में निवेश करते हैं, जैसे कि shares, bonds, government securities and gold instruments में, ठीक है। तो ये फंड मैनेज कौन करता है, राइट? एक्चुअली ये करते हैं AMC companies, asset management company. जैसे आपने देखा होगा कि, अ, रिलायंस, अ, नि-, निप्पॉन होगा, उसके बाद आपने टेम्प-, अ, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन देखा होगा, काफ़ी सारे 3 से 4 हज़ार से ज़्यादा, अ, यू नो एएमसी कंपनीज हैं। तो एक्चुअली ये जो Mutual Funds होते हैं, अ, ये डिवाइडेड होते हैं इक्विटी ओरिएंटेड, मतलब डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में जिसे हम ग्रोथ और, अ, यू नो इक्विटी फंड कहते हैं। डेप्ट ओरिएंटेड होता है जहाँ पे फिक्स इनकम हम लेते हैं और रिस्क काफ़ी कम होता है, और बैलेंस वाला होता है जिसे हम हाइब्रिड स्कीम कहते हैं। ओके, तो ये स्कीम अकॉर्डिंग टू आपके रिस्क एपेटाइट से लिया जाता है। जो यंग है वो ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, जो एल्डर है वो कम रिस्क यहाँ पे ले सकते हैं दोस्तों। तो इसके लिए वो उसी आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको डिज़ाइन किया गया है। तो Mutual Fund में ज़्यादा करके जो खास, अ, यू नो जो ब्यूटी है वो है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, जो आपको पता ही होगा, जो हर महीने में हम निवेश करते हैं और एक अच्छा सा बेनिफिट हम लेते हैं, राइट। तो इसके लिए अलग-अलग Mutual Fund की स्कीम भी है और उस हिसाब से आपको वो Mutual Fund निवेश करना पड़ता है। तो इसके ऊपर भी वीडियोज़ अवेलेबल है कि Mutual Fund है क्या, तो वो आप देख सकते हो। अभी Public Provident Fund की बात करेंगे PPF की, तो ये लॉन्ग टर्म स्कीम है, ये ध्यान रखिए, और इसमें गारंटेड रिटर्न मिलता है। ओके, जो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है उसके हिसाब से वो जिनके उनके जो आइडियाज़ है उनके हिसाब से वो इन्वेस्टमेंट करती है। तो PPF जो है ये, अ, फिक्स इनकम सिक्योरिटीज़ है और फिक्स इनकम जनरेट भी करती है और स्टेबिलिटी होती है इसमें, इसमें कोई मार्केट से कोई लेना देना इसमें है नहीं, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंट यहाँ पे होता है दोनों में।
अभी इन्वेस्टमेंट टाइप की बात करेंगे तो Mutual Fund जो होते हैं, जैसे मैंने पहले भी हमने देखा कि एएमसी कंपनीज मैनेज करती है, अलग-अलग स्कीम में पैसा डालती है। आपके रिस्क एपेटाइट के हिसाब से आप कोई भी स्कीम ले सकते हो और इस अकॉर्डिंगली आपके जो फाइनेंशियल गोल है आप अचीव कर सकते हो। PPF एक गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, तो यहाँ पे आपको अगर कोई कॉर्पस बनाना है और जिसमें आपको मॉडरेट रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, टैक्स बेनिफिट चाहिए, तो आप PPF के लिए भी यहाँ पे जा सकते हो। उसके बाद return on investment, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर Mutual Fund की स्कीम की बात करेंगे तो डिपेंड अपॉन जो भी वो स्कीम है या फिर मतलब जिस तरीके से वो फंड मैनेजर ने निवेश किया है उस तरीके से ही वो क्या करेगा, रिटर्न देगा। क्योंकि Mutual Fund के रिटर्न भी जनरली मार्केट से लिंक ही होते हैं, डायरेक्टली स्टॉक मार्केट से, ठीक है। सारे फंड नहीं होते, कुछ बैलेंस फंड होते हैं जिसमें आ, कुछ परसेंटेज डेप्ट में भी लगाया जाता है। तो ये मार्केट परफॉर्मेंस जो है as well as fund manager की जो स्ट्रैटेजी है, जो एलोकेशन किया जाता है एसेट क्लास में, तो वह पूरी तरीके से Mutual Fund के Returns के ऊपर इम्पैक्ट करते हैं। ओके, तो जो आप फंड में निवेश कर रहे हो वो कौन से स्कीम में वो देखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद बात करेंगे PPF की, तो ये एनुअल बेसिस पे रेट ऑफ रिटर्न आपको मिलता है, हर साल इसमें आपको रिटर्न मिलता है। हिस्ट्री जो देखेंगे तो एट परसेंट के हिसाब से है इसका rate of interest, government policy के हिसाब से वो चेंज हो जाता है। ओके, और एवरी क्वार्टर में जो रेट है डिफाइन किया जाता है, तो ये गारंटेड इनकम है, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट रेगुलेटेड है इसीलिए, और इसमें कोई किसी भी प्रकार की रिस्क नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो रिस्क फ्री है। इन्वेस्टमेंट रैशनल क्या है, मतलब अभी मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ Mutual Fund में तो मुझे एक्यूमुलेशन में बैठना है, मतलब अगर कोई भी स्टॉक नीचे आता है या Mutual Fund की स्कीम नीचे आती है, एनएवी नीचे आती है, तो जब मैं एसआईपी स्टार्ट करता हूँ तो मैं एक्यूमुलेशन जोन में बैठता हूँ, मतलब मैं बाइंग कर रहा हूँ। मेरा वहाँ पे उद्देश्य यही होता है कि जब भी मार्केट करेक्ट होता है मैं बाइंग ही करने वाला हूँ। और इस हिसाब से जो भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, जैसे हम इक्विटी या डेप्ट देख रहे हैं, तो जो मैक्सिमम मेरे लिए अच्छा है वो मैं सिलेक्ट करूँगा। अगर मैं यंग हूँ तो मैं ग्रोथ के लिए जाऊँगा जिसमें मैं रिस्क ले सकता हूँ, लेकिन अगर मैं कुछ यंग के ऊपर के लेवल पे हूँ वहाँ पे मैं हाइब्रिड में जा सकता हूँ, जहाँ पे मैं इक्विटी प्लस डेप्ट फंड में भी ले सकता हूँ। और या फिर मुझे कोई रिस्क नहीं लेना है, मैं रिटायर्ड हूँ, मुझे मंथली इनकम चाहिए, तो आप डेप्ट फंड पे जा सकते हो। तो रैशनल जो होता है, शॉर्ट टर्म देखिए या फिर मीडियम टर्म देखिए, ओके, जो अपने गोल होते हैं, राइट। तो रैशनल किस हिसाब से होगा, मतलब आपको कोई Mutual Fund या कोई भी इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट कैसे सिलेक्ट करना है दोस्तों, ये आता है पूरी तरीके से फाइनेंशियल प्लानिंग में कि आपको इमीडिएट में पैसा भी लगेगा, थोड़े टाइम के बाद लगेगा या फिर लॉन्ग टर्म के बाद लगेगा। लॉन्ग टर्म रिटायरमेंट हो गई, मीडियम टर्म में बच्चों का एजुकेशन हो गया, या इमरजेंसी में अभी जो आपके डेली खर्चे चल रहे हैं उसके लिए। तो इस तरीके से आपके फाइनेंशियल गोल को आपको सेट करना होता है, उस हिसाब से आप रिस्क अलग-अलग तरीके से ले सकते हो। मतलब इसका मतलब यही है कि आपको वन टाइम में पूरा पैसा एक रिस्क में नहीं लगाना है, एक शॉर्ट टर्म में लगाना है, एक मीडियम टर्म और एक लॉन्ग टर्म के लिए, तीनों इसमें डाइवर्सिफाई उसको कर देना है। तो जो मेन गोल है PPF का, ओके, ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का कॉर्पस बनाने के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल नहीं है। और इसका टेन्योर है फिफ्टीन ईयर्स, तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो Mutual Fund कैसा है, आज बेच दो, महीने दो महीने के बाद भी आप निकाल सकते हो, दस पंद्रह साल, पाँच साल, दो साल, आपके ऊपर है। लेकिन हमेशा आपको यही रिकमेंड किया जाता है कि दस साल के लिए आपको कंसिडर करके चलना है अगर आपको बहुत ही अच्छे रिटर्न चाहिए, एटलीस्ट पाँच साल दो। अभी आते हैं Tax बेनिफिट के ऊपर दोस्तों। तो Tax बेनिफिट में डिपेंड्स करता है Mutual Fund में। अगर आप ई एल एस एस लेते हो, इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम जो होता है, तो उसमें आप डाल सकते हो पैसा। अगर आप PF में जा रहे हो तो PF में अब भी आप मैक्सिमम डेढ़ लाख तक अंडर एटी सिक्स में आप बेनिफिट ले सकते हो। और उसमें और बेनिफिट ऐसा है कि इंटरेस्ट जो आपको PPF में मिलता है ये भी आपको दोस्तों टैक्स एग्जम्प्टेड होता है। ओके, उसके बाद जो Maturity पे आपको पैसा मिलेगा दोस्तों, वो भी पैसा आपको एग्जम्प्ट फ्रॉम टैक्स होगा। और सब विन विन सिचुएशन है, exempt exempt exempt, E E E में ये पूरा जाता है, जहाँ पे आपको सैलरी इनकम मिलती है, जो Maturity इनकम मिलती है, जो इंटरेस्ट मिलता है, सारा टैक्स फ्री है, जो यहाँ पे नहीं आता है। क्योंकि आप ई एल एस एस में भी आप यहाँ पे निवेश कर रहे हो, तीन साल का लॉकिंग है, लेकिन यहाँ पे लॉकिंग बहुत बड़ा है, यहाँ पे पाँच पंद्रह साल का लॉकिंग है दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ा सा अलग है। मैंने PPF के ऊपर भी डिटेल्स में वीडियो बनाई है, वो भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे Tax बेनिफिट डिफरेंशिएट करेगा स्कीम के हिसाब से, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। Maturity की बात करेंगे तो Mutual Fund जो क्लोज एंडेड होते हैं उनकी Maturity होती है, जो ओपन एंडेड होते हैं वो आप कभी भी बाय सेल कर सकते हो। ओके, तो Mutual Fund स्कीम के हिसाब से जो लिक्विड वाली है शॉर्ट टर्म के लिए आप ले सकते हो। जो इलिक्विड है, इलिक्विड मतलब जैसे हम डेप्ट में जा रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए आपको अच्छा पैसा दे के जाएगी। अगर आप ग्रोथ के लिए जा रहे हो तो भी लॉन्ग टर्म के लिए ही अच्छा रहेगा अगर आप एस आई पी में जा रहे हो। तो PPF का पंद्रह साल का टेन्योर है। ओके, तो वहाँ पे आपको पंद्रह साल तो रुकना ही पड़ेगा दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान में रखिए। Liquidity वापस बात करेंगे कि Mutual Fund में हाई डिग्री ऑफ liquidity है जो इसमें नहीं है, ये ध्यान में रखिए। Liquidity Mutual Fund में सबसे ज़्यादा है। ओके, आप आज के आज लेके भी बेच सकते हो, ऐसा भी मतलब वो actually end of the day N A V आती है। ओके, लेकिन आप आज लेके कल बेच सकते हो, ऐसा ही उसमें है, ठीक है। लेकिन उसके ऊपर आपको क्या लगेगा, एग्जिट लोन लगेगा, ठीक है, ये ध्यान में रखिए। जिसे हम जब आप रिडीम करने जाओगे तो उस समय आपको पैसा चार्जेस लगेंगे। तो क्लोज एंडेड, जैसे मैंने पहले ही भी कहा कि क्लोज एंडेड Mutual Fund है तो आपको एटलीस्ट तीन से चार साल के लिए रुकना पड़ेगा, जो ई एल एस एस वाला है, जिसे हमने लास्ट स्लाइड में बात, स्लाइड में बात किया, तीन साल तक के लिए लॉक होता है। PPF का क्या करेंगे, PPF लो liquidity वाला एक प्रोडक्ट है जो लॉन्ग टर्म के लिए देखता है। ओके, तो इसमें क्या होता है, at the end of the third year अगर आप तीन साल कंप्लीट हो गए तो आप ट्वेंटी फाइव परसेंट विड्रॉ कर सकते हो जो भी आपका बैलेंस है एज अ लोन।
in forms of loan. जैसे आप एफडी के अगेंस्ट लेते हो, लेकिन एफडी में इमीडिएट मिलता है, PPF में तीन साल रुकना पड़ेगा। तो विड्रॉल परमिटेड है पूरी तरीके से आफ्टर सेवन ईयर्स, सात साल के बाद, ओके, लेकिन मैंडेटरी पंद्रह साल का लॉकिंग है। तो ये थोड़ा डिफरेंशिएट करेगा। तो आप जब अकाउंट ओपन कर रहे हो तो उसमें जो एक्यूमुलेटेड जो इंटरेस्ट होता है, मतलब देखिए one can avail a loan against PPF accumulated from third to six year of account opening. अगर आपको छः साल हो गया, तीन से छः साल हो गया, तो फिर आप लोन ले भी सकते हो। आप पार्शियली भी विड्रॉ कर सकते हो, ओके। आप पाँच साल के बाद जो है आपके अकाउंट ओपनिंग के बाद पाँच साल के बाद आप पार्शियली विड्रॉ भी कर सकते हो। तो Mutual Fund ज़्यादा लिक्विड होता है। उसके बाद रिस्क और सेफ्टी की बात करेंगे तो देखिए, जैसे हम नए अगर आपने हर्षद मेहता की मूवी देखी रहेगी तो एक सेंटेंस है उसमें, रिस्क है तो इश्क है, क्योंकि जहाँ पे आप रिस्क लोगे तो दोस्तों बेनिफिट भी ज़्यादा होगा और वो एज के हिसाब से, आपके बैकग्राउंड के हिसाब से डिपेंड करता है आप कहाँ पे रिस्क लेने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि अपने सब लोगों ने रिस्क लेना चाहिए। यहाँ पे आप ध्यान रखिए Mutual Fund ही है रिस्की ही होता है क्योंकि डायरेक्टली मार्केट में जाता है as compare to PPF. PPF इतना रिस्की होता ही नहीं, कुछ उसमें मतलब रिस्क जैसा कुछ है ही नहीं ना, मार्केट फ्लक्चुएशन है, अप डाउन से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। Debt fund is a vary in value due to change in the price of bond market. अगर आप मार्केट में भी जा रहे हो, मतलब Mutual Fund में जा रहे हो जिसमें आप डेट में निवेश करने वाले हो बॉन्ड मार्केट में, उसमें भी रेट ऑफ इंटरेस्ट की रिस्क होती है, ओके। तो यहाँ पे there are low risk mutual fund as well. मतलब जैसे हमने डेप्ट की बात की तो डेप्ट में आप पैसा डाल सकते हो Mutual Fund में, अगर आपको PPF में नहीं डालना है तो आप डेप्ट में डाल सकते हो, लेकिन वहाँ पे रिस्क का भी इंटरेस्ट है, सॉरी इंटरेस्ट का भी रिस्क है। तो इसीलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि लॉन्ग रन के लिए अगर आपको जाना है तो एस आई पी ये सबसे बड़ा एक ब्यूटीफुल प्रोडक्ट है एस आई पी। और एस आई पी के ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाए हैं कि Mutual Fund में एस आई पी कैसे बेनिफिशियल है, लमसम और एस आई पी कौन सा बेनिफिशियल है वो मैंने बनाया हुआ है, तो आप रेफर कर सकते हो। PPF तो टोटली रिस्क फ्री है, guaranteed by government of India है, तो सवाल होता ही नहीं। ओके, आप सेविंग के हिसाब से वहाँ पे जा सकते हो। एक बार पैसा आपने डाल दिया तो गवर्नमेंट उसके बजट के हिसाब से इंटरेस्ट रेट जो होते हैं उसके हिसाब से आपको वो Returns मिलते हैं, वो थोड़ा सा कम ही होते हैं as compare to mutual fund, लेकिन स्टेबल रेट होता है, तो ये एक बड़ा बेनिफिट है। तो रिस्क कम है तो सेफ्टी ज़्यादा है, और रिस्क ज़्यादा है तो बट ऑब्वियस सेफ्टी कम है। तो ये ध्यान में रखना है दोस्तों आपको। उसके बाद लॉकिंग पीरियड की बात करूंगा। ओके, लॉकिंग अगर आप Mutual Fund में ई एल एस एस में जाते हो, क्लोज एंडेड फंड में जाते हो तो तीन साल लॉकिंग है, लेकिन पी एफ है पंद्रह साल का लॉकिंग है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। Diversification तो Mutual Fund में है ही, लेकिन PPF में कोई Diversification नहीं, फिक्स इनकम प्रोडक्ट है। यहाँ पे आप इक्विटी, डेप्ट, ओके, जैसे क्लासीफाइड है ना, equity, money market, hybrid fund, debt fund, जैसे मैंने पहले भी कहा, ये डाइवर्सिफाई हो सकता है। PPF में कोई इसकी कोई ज़रूरत है ही नहीं।
Premature close, जैसे मैंने पहले भी कहा कि ये बेनिफिट आप एंजॉय कर सकते हो तो आपको इमरजेंसी में पैसा काम में आ सकता है। तो Mutual Fund में ई एल एस एस छोड़ के जो बाकी सारे Mutual Funds है उसको आप प्री मैच्योर कर सकते हो। लेकिन PPF के बाद में जैसे हमने देखा कि यहाँ पे अगर आप पाँच साल से ज़्यादा अकाउंट है तो ही आप वहाँ पे विड्रॉल के लिए जा सकते हो। तो एक बार आप अगर पैसा डाल दिया आपने तो फिर आप उसमें कुछ नहीं कर सकते। लेकिन कुछ इमरजेंसीज अगर आती है तो उसमें कुछ ऑप्शन भी उसमें दिए जो मैंने PPF की वीडियो में कवर किए, तो वो आप रेफर कर सकते हैं। तो ये Mutual Fund और PPF के you know Returns है। तो यहाँ पे मैंने PPF के Returns निकाले हुए कि आप देख सकते हो कि 2013-14 में 8.70% है, अभी 8% पे आ चुके हैं, जो बीच में भी 7.6% हो गया था। तो ये हो गया म्यूचुअल PPF का रिटर्न। अभी देखेंगे Mutual Fund. तो ये Mutual Fund का रिटर्न रहा दोस्तों, जिसमें इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम ने काफ़ी हद तक अच्छा रिटर्न दिया हुआ है। शॉर्ट टर्म में 15%, लॉन्ग टर्म के लिए 10% है। डेट ओरिएंटेड में भी यहाँ पे मतलब कैपिटल गेन टैक्स तो है ही। ओके, शॉर्ट टर्म के लिए जाओगे तो आपको 15% टैक्स है, लॉन्ग टर्म के लिए 10% है। और डेप्ट के लिए जाओगे तो इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से जाएगा। और लॉन्ग टर्म के लिए भी जा रहे हो ई एल एस एस में या फिर जो आपका डेट फंड है उसमें 20% तो है ही। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म गेन अगर आप Mutual Fund में कमा रहे हो दोस्तों, 1 लाख के ऊपर आपका इनकम है तो आपको टैक्स लगने ही वाला है, ठीक है। और अगर आप एस आई पी के लिए भी जा रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे भी फर्स्ट इन फर्स्ट आउट वाला प्रिंसिपल होता है कि आपने ओल्ड वाला भी बेच दिया तो अगर वो लॉन्ग टर्म के लिए जा रहा है तो उसमें ज़्यादा आपको taxation नहीं लगेगा, अगर शॉर्ट टर्म के लिए जा रहा है तो वहाँ पे लग सकता है। जो इक्विटी ओरिएंटेड Mutual Fund होता है दोस्तों, उसमें मोर देन 65% जो एलोकेशन होता है पूरी तरीके से इक्विटीज़ में होता ही है। और जो बैलेंस होता है तो वो 50-50 भी होता है आपके चॉइस के हिसाब से। तो इस तरीके से जैसे हमने इसमें भी देखा कि ये Returns हैं PPF के, और यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटीज़ है Mutual Fund के ऊपर। यहाँ पे रिटर्न तो ज़्यादा ही अच्छे ही मिलते हैं as compare to mutual fund, लेकिन taxation है, ये इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, अच्छा लगा है तो लाइक करिए और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइए।